नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जॉब करते हुए भी अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल सकते हैं और इसी के साथ आप ये भी जानते होंगे कि PF अकाउंट से हम कभी भी एडवांस क्लेम करके पैसा निकाल सकते हैं। तो इसी एडवांस क्लेम के बारे में एक सवाल आया है, वो सवाल ये है कि एक साल में हम कितनी बार एडवांस क्लेम के जरिए अपने PF अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी सवाल का जवाब देने वाला हूं और इसी के साथ मैं आपको अपना सजेशन भी दूंगा कि आपको एक साल में कितनी बार एडवांस क्लेम करके अपने PF अकाउंट से पैसा निकालना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, एक साल में PF अकाउंट से एडवांस क्लेम के जरिए कितनी बार पैसा निकालना चाहिए, इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको एडवांस क्लेम करने की प्रोसेस को समझना पड़ेगा। तो जब हम एडवांस क्लेम करते हैं तब एडवांस क्लेम करने की प्रोसेस में हमें एडवांस रीजन सिलेक्ट करना पड़ता है, यानी हमें वो कारण सिलेक्ट करना पड़ता है जिस कारण के चलते हम अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल रहे हैं। और PF अकाउंट में कई सारे एडवांस रीजन अवेलेबल है जिनके जरिए हम एडवांस क्लेम कर सकते हैं और अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल सकते हैं। तो अब इन्हीं सब एडवांस रीजन पर यह डिपेंड करता है कि आप एक साल में कितनी बार एडवांस क्लेम करके अपने PF अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं, क्योंकि PF अकाउंट में जितने भी एडवांस रीजन अवेलेबल है उनमें से कुछ ऐसे एडवांस रीजन है जिनके जरिए एडवांस क्लेम करने की शर्त यह है कि आपकी कुछ साल की सर्विस कंप्लीट होनी चाहिए। यानी कि अगर आपने पाँच साल या सात साल की सर्विस कंप्लीट की है तभी आप उन एडवांस रीजन को इस्तेमाल करके अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल सकते हैं। और कुछ ऐसे एडवांस रीजन है जिन्हें आप एक या दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इन एडवांस रीजन के जरिए तो आप एक साल में अपने PF अकाउंट से एक या दो बार ही पैसा निकाल पाएंगे। लेकिन एक ऐसा एडवांस रीजन है जिसे आप जितनी बार चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं और जितनी बार चाहे अपने PF अकाउंट से इस एडवांस रीजन के जरिए एडवांस पैसा निकाल सकते हैं। और वो एडवांस रीजन है इलनेस। इलनेस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने की कोई भी शर्त नहीं है, लेकिन इस एडवांस रीजन को इस्तेमाल करने पर Epfo ने नियम लगा दिया है कि इलनेस एडवांस रीजन को महीने में सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल किया जा सकता है। अब एक साल में बारह महीने होते हैं तो इलनेस एडवांस रीजन को आप एक साल में बारह बार इस्तेमाल कर सकते हैं। एक साल में बारह बार इस एडवांस रीजन के जरिए आप अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकाल सकते हैं। अब ये तो इस सवाल का जवाब था, लेकिन आप ये सोचिए कि क्या ऐसा करना सही होगा? क्या हर महीने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकालना सही है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। आप ये समझिए कि PF अकाउंट जो होता है वो इसलिए होता है कि एक नौकरी करने वाला इंसान हर महीने अपनी सैलरी से कुछ पैसा बचा सके और भविष्य के लिए एक बचत कर सके। लेकिन अगर आप हर महीने अपने PF अकाउंट से एडवांस पैसा निकालेंगे तो आपको फ्यूचर के लिए क्या बचत होगी? और जब आप अपनी जॉब छोड़ेंगे और जॉब छोड़ने के बाद में अपने PF अकाउंट से पैसा निकालेंगे तो आपको कितना पैसा मिलेगा, कुछ भी नहीं। और यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूं कि पीएफ ऑफिस में हर दिन कई सारे क्लेम सबमिट होते हैं, इस वजह से पीएफ ऑफिस में ऑलरेडी वर्कलोड रहता है। तो अगर आप हर महीने अपना क्लेम सबमिट करेंगे तो जो एक्चुअल क्लेम है जिन्हें सेटल होना चाहिए समय पर, उन क्लेम को सेटल होने में और ज्यादा वक्त लगेगा, क्योंकि पीएफ क्लेम को सेटल होने में अभी भी कई कई दिन लग जाते हैं। तो अगर हर पीएफ मेंबर अपना हर महीने क्लेम सबमिट करेगा तो सोचिए क्या होगा। तो इस सवाल का जवाब यही है कि आप एक साल में 12 बार एडवांस क्लेम कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसा ना करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है कि पीएफ ऑफिस की तरफ से आपका क्लेम रिजेक्ट कर दिया जाए। और मेरा सजेशन यही है कि एडवांस क्लेम के जरिए आप एक साल में ज्यादा से ज्यादा एक या दो बार ही एडवांस क्लेम करें, वो भी तब जब आपको पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत हो। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके पीएफ अकाउंट में ज्यादा से ज्यादा पैसा जमा होगा और जब आप एडवांस क्लेम करेंगे तब भी आपको ज्यादा पैसा मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो में इस सवाल का जवाब और एडवांस क्लेम के बारे में एक सही जानकारी, ये दोनों बातें मैं आपको आसानी से समझा पाया हूँ। बाकी वीडियो में बताई गई नॉलेज अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।